गुड मॉर्निंग मॉर्निंग। इस वीडियो में हम बात करेंगे Samir Modi Azadi plan unlimited की तीसरी इनकम के बारे में, जो कि है सात परसेंट से लेकर सोलह परसेंट Accumulative Performance Bonus. जैसे ही आप मोदी केयर में परचेजिंग शुरू करते हैं, कुछ भी सामान खरीदते हैं और टीम बनाते हैं, तो आप इस बोनस को कमाने के हकदार हो जाते हैं। आइए देखते हैं कि कैसे आपका परसेंटेज बोनस के लिए डिसाइड होगा, किस तरह से आपको शुरुआती टाइटल्स मिलेंगे और क्या तरीका है ये बोनस कैलकुलेट करने के लिए। जैसा कि अभी तक आप जान चुके हैं कि Samir Modi Azadi plan unlimited एक एक्यूमुलेटिव प्लान है, यानी कि आपका बोनस परसेंटेज और आपका टाइटल आपके जुड़ते हुए वॉल्यूम के ऊपर डिपेंड करता है, एक्यूमुलेटिव ग्रुप पीवी के ऊपर डिपेंड करता है। तो आपके सामने यहां पर एक टेबल है जिसमें कि बताया गया है कि टाइटल और उससे जुड़े हुए परसेंटेज के लिए जुड़ते हुए क्रम में आपका ग्रुप पीवी कितना होना चाहिए या एक्यूमुलेटिव ग्रुप पीवी कितना होना चाहिए। तो यदि आपका एक्यूमुलेटिव ग्रुप पीवी है एक से लेकर 300 के बीच में, तो आप बन जाते हैं Consultant और आपका बोनस परसेंटेज होता है सात। यही एक्यूमुलेटिव ग्रुप पीवी जब 301 से 1200 की रेंज में होता है तो आप बन जाते हैं सीनियर Consultant और आपका बोनस परसेंटेज होता है दस। जुड़ते हुए क्रम में जब आपका ग्रुप पीवी आगे बढ़ता है, 1201 से 2700 की रेंज में है, तो आप बन जाएंगे असिस्टेंट सुपरवाइजर और आपका बोनस परसेंटेज होगा तेरह। इसी तरह से 2701 से लेकर 4000 की रेंज में आप बन जाएंगे सुपरवाइजर और आपका बोनस परसेंटेज होगा पंद्रह। और जब जुड़ते हुए क्रम में आपका ग्रुप पीवी 4001 या उससे ज्यादा होगा तो आप कहलाए जाएंगे Director और बोनस परसेंटेज होगा सोलह। आइए इसको समझने के लिए कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं। अगेन आपके लिए एक क्विज है, मैं चाहूंगा आप इसका उत्तर करें। पहले महीने में हम मान के चलते हैं कि आपका कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर है, तीन डाउनलाइंस हैं ए बी सी और आप सबने 50 पर्सनल पीवी का बिजनेस किया है। तो आपको यह बताना है कि मंथ वन के एंड पे यू का यानी आपका इस केस में एजीपीवी कितना होगा और टाइटल प्लस बोनस परसेंटेज कितना होगा। तो यदि हम इसको ध्यान से देखें, I am sure अभी तक आप पता कर चुके होंगे, एजीपीवी है 200, क्योंकि ये पहला महीना है तो पूरे ग्रुप का जो जीपीवी होता है वही एजीपीवी होगा फॉर द मंथ वन। एजीपीवी है 200 और जो 200 है वो 1 से लेकर 300 की रेंज के बीच में है, तो यानी कि टाइटल हुआ Consultant और बोनस परसेंटेज हुआ 7।
यही स्ट्रक्चर को हम आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं मंथ टू में किस तरह का बिजनेस होता है। तो मंथ टू में भी बिल्कुल यही बिजनेस रिपीट किया जाता है। हर एक ने 50 पर्सनल पीवी किया है। तो आप बताइए कि मंथ टू के एंड पे यू का इस केस में एजीपीवी कितना होगा और टाइटल प्लस बोनस परसेंटेज कितनी होगी। I am sure आप एकदम सही गेस कर चुके हैं। मंथ टू के एंड पे एजीपीवी हो जाएगा 400, क्योंकि मंथ टू का भी जीपीवी है 200, so month one plus month two का जीपीवी जब जुड़ जाएगा तो ये बन जाएगा एजीपीवी विच इज 400, और 400 301 से लेकर 1200 की रेंज में है, यानी कि इस केस में यू बन जाएंगे सीनियर Consultant और इनका बोनस परसेंटेज होगा 10। अब पीवी को देखकर हमने ये तो निर्धारित कर लिया कि यू का बोनस परसेंटेज कितना है, लेकिन ये बोनस कैलकुलेट कैसे किया जाएगा, आइए अब उसे देखते हैं। बहुत ही आसान कैलकुलेशन है। सो, सबसे पहले हमने ये डिटरमिन किया कि यू का बोनस परसेंटेज कितना है, वो है 7 मंथ वन में। टोटल जीपीवी कितना है 200। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यू के पूरी टीम में 200 का 7% डिस्ट्रीब्यूट होगा एज Accumulated Performance Bonus। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, टोटल एपीबी कितना डिस्ट्रीब्यूट करना है पूरी टीम में वो कैलकुलेट करेंगे। क्या फॉर्मूला है, 200 जीपीवी इंटू 7% जो कि यू का, अ, बोनस परसेंटेज लेवल है, इंटू 27 जो कि पीवी बीवी रेशो है। याद रहे पीवी से बोनस परसेंटेज या टाइटल मालूम चलता है और बीवी से हम इनकम कैलकुलेट करते हैं। तो बेसिकली जब हमने इसको 27 से मल्टीप्लाई किया तो हमने पीवी को बीवी में कन्वर्ट किया। सो 200 into 20 into 7% into 27, answer आया 378। So this 378 will be distributed in the entire team as APB. अब यू को कितना मिलेगा वो जानने के लिए हमें देखना होगा कि ए, बी और सी को कितना मिल रहा है। तो ए, आप जरा बताइए कौन से परसेंटेज लेवल पे है। ए का पीपीवी है 50, तो नेचुरली क्योंकि पहला महीना है इनका भी एजीपीवी होगा 50, परसेंटेज लेवल होगा 7। सेम वे बी और सी का भी, तो ए को मिलेगा 50 का 7% इंटू 27 जो कि हुआ 94.5। Same way for B and same way for C. और जब हम A plus B plus C का एपीबी जोड़ लेंगे तो ये बन जाएगा 283.5।
सो, पूरे ग्रुप में डिस्ट्रीब्यूट हुआ 378 जिसमें से डाउनलाइंस को डिस्ट्रीब्यूट हुआ 283.5 तो जब 378 में से 283.5 माइनस हो जाएगा, जो बाकी बचा 94.5 ये मिलेगा यू को पहले महीने का एपीबी। आइए अब देखते हैं कि दूसरे महीने की कैलकुलेशन कैसी होगी। सो, दूसरे महीने भी यही सेम बिजनेस हुआ था, एजीपीवी हो गया था 400, जिस कारण से यू का जो परसेंटेज लेवल था वो था 10, लेकिन जीपीवी अगर आप देखें तो वो अभी भी 200 ही है। तो अब दूसरे महीने की कैलकुलेशन में 200 यानी कि 200 का 10% पूरी टीम में डिस्ट्रीब्यूट होगा। तो 200 into ten percent into twenty seven, this is 540। 540 रुपए पूरी टीम में डिस्ट्रीब्यूट हुए। डाउनलाइंस को कितने डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं? ए, बी और सी अभी भी 7% पे ही हैं, तो डाउनलाइंस को डिस्ट्रीब्यूट हुए टोटल अगर हम मिला दें तो 283.5। अब हमें देखना है कि यू को कितना मिलेगा, तो 540 माइनस 283.5, 256.5, ये बना यू का APB at the end of month 2। I hope इस एग्जाम्पल से आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो गई है कि एपीबी कैसे कैलकुलेट किया जाता है। मैं चाहूंगा कि एक बार आप दोबारा इस वीडियो को देख लें, जिससे कि आपकी अंडरस्टैंडिंग और पक्की हो जाए। और आगे बढ़ते हुए जितनी ज्यादा विड्थ आप बनाएंगे उतने ज्यादा बढ़िया तरीके से आप एपीबी अर्न कर सकेंगे। अगेन, ये एक शुरुआती बोनस है, सिर्फ इसी बोनस के ऊपर निर्भर नहीं रहना, ये आपकी शुरुआत में बहुत बढ़िया तरीके से मदद करेगा, लेकिन जो आगे आने वाली हमारी इनकम्स हैं वो इनकम्स आपको आज़ादी तक लेके जाएंगी। सो अगले वीडियो तक थैंक यू सो मच।